दोस्तों, आज के video में हम करने वाले हैं एक्सटेंशन बोर्ड की Wiring. तो इस बोर्ड में यहाँ पे लगे हुए हैं दस socket, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे लगे हैं आठ स्विच, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लगे एक एमसीबी, उसके बाद यहाँ पे लगा एक इंडिकेटर। तो इन सब का यहाँ पे कनेक्शन किस तरह से होता है तो इसके बारे में आपको पूरा बताएंगे, आपके मन में कोई डाउट नहीं रखेंगे। तो video अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले इसे क्या करते हैं, इसे खोल के लेते हैं। तो इसे आप यहाँ पे इसे लॉक कर सकते हो, तो यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे छोटा लॉक लगा के आप इसको लॉक भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसे खोलते हैं और खोलने के बाद अंदर से किस तरह से दिखता है, तो यहाँ पे देखिए इस तरह से दिखता है, ठीक है। तो इसकी Wiring वगैरह कर लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस तरह से आपको वायर को लूप कर लेना है ताकि आपका काम जल्दी हो जाएगा, आपको टाइम नहीं लगेगा कनेक्शन करने में। तो फटाफट यहाँ पे हम स्विच के नीचे यहाँ पे फेज का कनेक्शन कर रहे हैं। तो वायर को यहाँ पे लगा देते हैं और लगाने के बाद इसकी जो स्क्रू है इसे यहाँ पे फटाफट टाइट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम सभी स्विच के नीचे यहाँ पे फेज का कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे लगा दिया, उसके बाद इस वायर को हम यहाँ पे लगा देंगे। तो फटाफट यहाँ पे सबको कर लेते हैं। यहाँ पे हमने वायर को लूप करके फेज का कनेक्शन क्यों किया है, कभी-कभी हमारे स्विच ख़राब हो जाती है, उसे चेंज करने में बहुत टाइम लग जाता है। तो इस तरह का आप लूप करके कनेक्शन करोगे तो यहाँ पे आपको स्विच चेंज करने में और उसके बाद नया स्विच लगाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरह का कनेक्शन आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे कुछ लोग क्या करते हैं कि पूरा का पूरा लिंक यहाँ पे डाल देते हैं और उसे निकालने में बहुत सारा टाइम लग जाता है। तो इस तरह से लूप करके फेज का कनेक्शन आप कर लो तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी। तो इसलिए हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फटाफट यहाँ पे सभी स्विच के नीचे हम फेज का कनेक्शन कर लेते हैं। इसके बाद इस वायर को हम लगाएंगे एमसीबी के आउटपुट में। तो यहाँ पे लगा देते हैं और यहाँ पे एमसीबी का जो स्क्रू है ऊपर वाला, इसे हम यहाँ पे टाइट कर लेते हैं जल्दी से। इसके बाद हम कनेक्शन करने वाले हैं न्यूट्रल वायर का। तो इस तरह से लूप करके लेंगे। लूप कर लिया तो हमारा टाइम बचेगा और यहाँ पे हमारा काम जल्दी से हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको socket पे जहाँ पे एन लिखा है वहाँ पे आपको न्यूट्रल का कनेक्शन करना होता है। तो यहाँ पे एन लिखा है, यहाँ पे एन लिखा है, तो हर socket में जहाँ पे एन लिखा है वहाँ पे आपको न्यूट्रल का कनेक्शन करना होता है। तो यहाँ पे फटाफट कनेक्शन कर लेते हैं ताकि हमारा टाइम बच सके। यहाँ पे हमने सभी न्यूट्रल का कनेक्शन socket में कर दिया है। इस न्यूट्रल का कनेक्शन हम करेंगे मेन न्यूट्रल के साथ और इस वायर को हम जोड़ेंगे इंडिकेटर के साथ, ठीक है। तो उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हम स्विच के आउटपुट से एक वायर को हम जोड़ेंगे socket में जहाँ पे एल लिखा होता है, तो उसे हमें वहाँ पे जोड़ना है, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पे आपको जोड़ना है स्विच के ऊपर के पॉइंट में एक वायर जोड़ना है, उसको ही बोलते हैं आउटपुट स्विच का। और इस वायर को जोड़ना है जहाँ पे socket में ये लिखा है वहाँ पे जोड़ना है। तो यहाँ पे फटाफट कनेक्शन को कर लेते हैं जल्दी से।
इसके बाद इस स्विच के आउटपुट में से हम एक वायर निकालेंगे और उसे जोड़ेंगे तीन सॉकेट को। तो यहाँ पे एक वायर लगा देते हैं और इसका स्क्रू टाइट कर लेते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, इसके साथ दूसरा वायर जोड़ेंगे और इसे लगाएंगे सॉकेट में, जहाँ पे एल लिखा है टर्मिनल पे वहाँ लगाना है। तो यहाँ पे हमें एक स्विच पे तीन सॉकेट करने हैं, तो इसलिए हम इस तरह से कनेक्शन कर रहे हैं। तो आपको ये मालूम रहना चाहिए कि यहाँ पे किस तरह से कनेक्शन हुआ है। तो यहाँ पे फटाफट कनेक्शन कर लेते हैं। इसके बाद कनेक्शन करना है अर्थिंग वायर का। जो सॉकेट में जो बड़ा वाला पॉइंट होता है वो अर्थिंग का होता है, तो वहाँ पे हम अर्थिंग का कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे वायर को लगा दिया ऊपर वाले पॉइंट में अर्थिंग के, और यहाँ पे स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सभी वायर को लूप कर दिया है, तो यहाँ पे हमें टाइम कम लगेगा। तो फटाफट यहाँ पे सभी को हम टाइट कर लेते हैं जल्दी से। इसके बाद कनेक्शन करेंगे मेन वायर का। ये थ्री कोर का वायर है और रेड कलर का फेस का वायर है, ये अर्थिंग का वायर है और ये न्यूट्रल का वायर है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम फेस का कनेक्शन करेंगे एमसीबी के इनपुट में। इनपुट का मतलब एमसीबी के नीचे वाले पॉइंट में। तो यहाँ पे फेज वायर लगा देते हैं और इसका स्क्रू यहाँ पे अच्छी तरह से टाइट करके लेना है हमें, तो लिया। उसके बाद यहाँ पे कनेक्शन करेंगे न्यूट्रल वायर का। तो इस वायर को और इस वायर को यहाँ पे दोनों को एक करना है और दोनों को एक करके हम लगाएंगे इंडिकेटर के एक पॉइंट में। एक पॉइंट में मतलब एक टर्मिनल में। तो यहाँ पे इसको लगा देते हैं और इसका स्क्रू यहाँ पे टाइट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा न्यूट्रल का भी कनेक्शन यहाँ पे करके पूरा हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे हम कनेक्शन करेंगे अर्थिंग वायर का। तो इन दोनों वायर को यहाँ पे एक साथ कर देते हैं और इसे हम यहाँ पे लगाएंगे सॉकेट के ऊपर वाले पॉइंट में। तो फटाफट इसको यहाँ पे लगा देते हैं और इसका जो स्क्रू है उसे भी यहाँ पे हम टाइट करके लेंगे अच्छी तरह से। इसके बाद इंडिकेटर को एक फेज वायर जोड़ना है, तो यहाँ पे जोड़ देते हैं इसको, ताकि हमारा इंडिकेटर को फेज न्यूट्रल लगता है। तो न्यूट्रल का कर दिया था, तो यहाँ पे फेज वायर जोड़ रहे हैं, तो यहाँ पे जोड़ दिया और इस वायर को हम जोड़ेंगे एमसीबी के नीचे वाले पॉइंट में या इनपुट के पॉइंट में। तो यहाँ पे इसको जोड़ देते हैं ताकि हमारे इंडिकेटर यहाँ पे सप्लाई देने के बाद सबसे पहले इंडिकेटर जलेगी। तो यहाँ पे कनेक्शन वगैरह कर लिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो आपको इसमें कुछ समझ में ना आया तो मुझे पूछ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आपको कनेक्शन कर लेनी है। ये टॉप है, जिस टॉप में हमने यहाँ पे कनेक्शन कर दी है फेज वायर की, जहाँ पे एन लिखा है और यहाँ पे न्यूट्रल का कनेक्शन किया है, यहाँ पे एन लिखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे न्यूट्रल का कनेक्शन किया है और सबसे ऊपर वाले पॉइंट में अर्थिंग का कनेक्शन किया है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे टॉप में कनेक्शन कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, इसका जो कवर है उसे लगा देते हैं और इसको स्क्रू लगा के इसे यहाँ पे हम अच्छी तरह से टाइट करके लेंगे। तो फटाफट इस काम को कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमारा टॉप का कनेक्शन करके पूरा हो चुका है। इसके बाद इसे हम यहाँ पे मेन सप्लाई में जोड़ देते हैं। तो यहाँ पे इसको बंद कर लेते हैं। बंद करने के बाद यहाँ पे इसको लॉक कर देते हैं। तो यहाँ पे लॉक हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसके बाद क्या करते हैं अभी, तो मेन सप्लाई को चालू करते हैं। तो मेन सप्लाई को चालू कर दिया तो यहाँ पे इंडिकेटर ग्लो कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे हम टेस्ट लैम्प लगा के चेक करेंगे। तो स्विच को ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पे हम लगाते हैं तो यहाँ पे जल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सही से काम कर रहा है। तो यहाँ पे हमने पहले वाले स्विच पे तीन सॉकेट किए थे, आपके ध्यान में रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये भी जल रहा है हमारा और ये भी हमारे यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक स्विच पे तीन सॉकेट किए थे, तो यहाँ पे सही से काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सही से काम कर रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद इसे यहाँ पे लगाते हैं, स्विच को ऑन करेंगे ऑफ करेंगे तो सही है। इसको यहाँ पे लगाते हैं तो सबको हम यहाँ पे फटाफट चेक कर लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे सब सही है। तो इस तरह का आप कनेक्शन करके अपने घर का एक्सटेंशन बोर्ड बना सकते हो और उसे आप कहाँ भी लेके जा सकते हो। सभी घर में एक्सटेंशन बोर्ड की ज़रूरत होती है, तो इस तरह का बोर्ड आप बना सकते हो। इसमें खर्चा कितना आता है तो आपको बताता हूँ। इसमें कम से कम आपको सात सौ रुपये खर्चा आएगा, क्योंकि सॉकेट स्विच और एमसीबी और इंडिकेटर लगा है, तो कम से कम आपको सात सौ रुपये तो लगेगा इसको बनाने में। तो बहुत ही आसान है, लेकिन एक टाइम बना दिया तो आपको लाइफ टाइम ये यूज़ कर सकते हो। तो आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए इतने, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।